Anupama show में अब तक आपने देखा कि kinjal और paritosh वनराज और राखी के साथ बेटी को अस्पताल से घर लेकर आते हैं। घर पर पूरा शाह परिवार kinjal और उसकी बेटी का स्वागत करता है। anupama दोनों की आरती करती है और फिर बापूजी से कहती है कि घर में लक्ष्मी आई है। इसके बाद पूरा परिवार धूमधाम से नन्ही परी का स्वागत करता है। वहीं राखी सोचती है कि वो सबसे paritosh के बारे में बात नहीं करेगी, लेकिन paritosh को देखते ही वो कंट्रोल नहीं कर पाती है और बार-बार उसे ताना मारती है। anupama और वनराज को राखी पर शक होता है कि वो कुछ न कुछ तो सबसे छिपा रही है। राखी से फिर कंट्रोल नहीं होता है और वो anupama को paritosh की सच्चाई बता देती है। anupama को paritosh के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के बारे में पता चलते ही बड़ा झटका लगता है। अब रिपोर्ट्स की माने तो शो में आगे बड़े ट्विस्ट आने वाले हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि इस सच के सामने आने के बाद kinjal और paritosh का तलाक होगा। मतलब कि जैसे वनराज के अफेयर के बारे में पता चलने के बाद anupama और वनराज का तलाक हुआ था, वैसे ही अब paritosh और kinjal भी अलग हो जाएंगे। लेकिन बता दें कि कुछ दिनों पहले ऐसी खबरें आई थी कि शो से kinjal का किरदार खत्म हो जाएगा। वो paritosh की सच्चाई सुनकर सुसाइड कर लेगी। तो अब आगे होगा यह देखना काफ़ी एक्साइटमेंट है। लेटेस्ट अपडेट्स जानने के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Welcome to pre show.